आश्लाम अलेकुम, विलकम टू अजीम योगा, देस इस मी अजीम, I am your fitness friend आज जो है वो हम सीखने जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा योगा पोज जो है, जिसके बहुत सारे बानाफिट है माइनफुलनेस के हवाले से आपको you have to have self body control तो बहुत ही अच्छा पोज है, वो है जी चातरांगा, जिसमें आप जो है, forward, lean forward करते हैं अपनी body को, then बाजो से नीचे जुकाते हैं and then upward facing dog में आते हैं, बहुत सारे लोग की हमें request है कि आप एक दो दो पोस को एक अच्छी तरीके से, अच्छी डीटियल से समझाएं ताकि कोई घर में perform करने वाले लोग हैं, वो उनको असानी से समझ के उनको perform कर सके, तो आज जो हम करने जा रहे हैं वो है चातरांगा with mindfulness, mindfulness is actually means in yoga that you have to perform the practice with conscious mind and with the hold as well, ठीक है, आप hold करते हैं, position को with hold आप लेके जाते हैं with conscious mind and with the deep breathing as well, तो हम इसको start करते हैं चातरांगा को, व वीवर्स हमारे चैनल को watch कर रहे हैं, तो वो चैनल को subscribe भी कर ले, वीडियो को start करते हैं, तो हम बात कर रहे हैं देचातरांगा की, तो उसमें हमें किस-किस muscles को active करने की जरूरत है और किस-किस muscles को strength की जरूरत है, वो भी मैं आपको गाईट करूँगा और तमाम उसकी exercise भी म आपको बताऊँगा जिससे आपकी body में control होगा, कि आप बहुत ही slowly and with control जो है, वो body को नीचे की तरफ ले के जा सकेंगे, तो उसमें सब से पहले आपके rest की जरूरत होती है, इसमें flexibility हो और इसमें strength हो, उसमें क्या करना है, आपने इस तरह से करना है, finger आपने separate रख लेनी है ठीक है, table position है, finger आपकी separate होंगी इस तरीके से, right, and then आपने forward जो है, अपने body को सारा weight आगे shift करना है, and then get back, forward करना है, और get back, आप इसको eight times जो है perform करें, मैं आपकी चीज़ सजस्च करना चाहूंगा, कि आप मेरे जितनी भी yoga की videos है, उनको साथ साथ perform क्या करें, then definitely will get the different sensation, and you will get the benefit, और आपको boring नहीं लगेगी, otherwise 10 to 12 minute की यह ज्यादा जो video होती है, वो देखना, just देखना वो boring लगती है, तो आप जो भी practices हो, आप video को निकाल लिये करें, और साथ सा उसकी practice किया करें, चाहिए, आप इसको eight times इसको perform करेंगे, फिर क्या होता है, हमने इस तरह से body को, यह body होती है, तो हमने इसको विलको nicely जहाए, इसको नीचे इस तरह से ले किया आना होता है, तो उसमें क्या होता है, आपके एक तो आपने यह ध्यान रखना है, आपकी डाक है, वो पीछे के तरफ नहीं होगी, ठीक है, वो forward होगी, आपने इस तरी से contract किया होगा, इस तरी के स नहीं होगा, ठीक है, सबसे पहली बात होगी है, अब दूसरा, कि इसके लिए आपकी यह जो shoulders हैं, इन में भी strength होना जरूरी है, तो आपने क्या करना है, आपने इस पूजिशन में आ जाना है, आपने अपने shoulders को जुकाना है नीचे के तरफ और inhale करते हो उपर की तरफ आना inhale and exhale, आप इसको भी जो है वो आठ दफा परफॉर्म कर सकते हैं, आपने जरूर कमेंट बॉक्स हों मुझे बताना है वीडियो को वाच करके परफॉर्म करते हुए, कि आपको how actually you felt that and what sort of benefit that you have got, अब आपने इसको थोड़ा सा variation करना है जब आपने इन्हेल करना है, दो shoulder base को उपर की तरफ उठा के और हाथ आपने उपर की तरफ करना है, right, then आपने नीचे हाथ किया, फिर इसको नीचे की तरफ किया, आपने shoulders को जब shoulders को उठाया आपने इन्हेल करते हुए, आप आपने इसको हाथ को उपर की तरफ ले गए, right, इससे आपकी जो है वो shoulder में strength होगी, जो आपको balance करने के लिए और आपको control वाली power देने के लिए आपको काम आएंगी, inhale, and exhale, very nice, आप इसको भी जो है वो perform कर सकते हैं up to eight times, उसके बाद आपने क्या करना है, आप इनको थोड़ा सा पीछे लेचें, अपने इसको थोड़ा सा आप जो है वो पीछे कि तरफ लेचें, आपने क्या करना है, आप इस पे थोड़ा सा अगीए तरफ जो हैवो की जो है नहें forward करने अपना वेट इस तरीके से full plank में आजें and then slowly get back slowly get back very nice very nice inhale करना है straight and exhale very nice मेरे साथ इसको at least अपने है five time perform कर inhale आगे weight shifted हमने contract किया अभी बैक को and exhale very nice very nice two more time inhale exhale very nice one more time inhale exhale wow very nice very nice अब हमने अपना weight को forward shift करने को शीकरने एक मुनासिब साथ आपने जो है वह वह नीस को adjust कर लेना है ताकि बाज़ आपके straight होड़े हमने करना है हमने control अपनी है इसको जो हमारी जो कौनिया होंगी यह बिलकुल जोली इतना किया and then get back ठीक है जब आप करेंगे तो फिर आपको फील होगा कि अपनी शोल्डर के extra muscle जो है वह कितने active हो रहे है ठीक है आपने half way जाना है आगे तरफ गई यहां तक and get back very nice very nice आगे की तरफ के yes half way आपने forward किया weight को and then get back actually आप अपने mind को pattern दे रहे हैं आपनी body को उस तरह से ढाल रहे हैं ताके वह उस position बालस कर पाए आगी तरफ जाएंगे inhale and exhale one more time inhale and exhale very nice कुछ देर के लिए हम up to 15 seconds के लिए child pose में रहते हैं तमाम position में जो है वो child pose को add कर लेना चाहिए this is very relaxing and very good position कि इसी पूजिशन में लंबे गहरे सास लें आप है अब हमने कोशिश करनी है थोड़ा से जैसे हाफ हम वेट में शिफ्ट कर रहे थे अब हमने five time कोशिश करनी है कि हम अपना वेट जो है फुल शिफ्ट कर से इन्हेल करेंगे वेट आगे की तरफ फिफ्ट करके आप देखेंगे यह जो बाजू है यह स्ट्वेट रहेगा यह पीछे की तरफ न जा रहेगा बलके यह आगे की तरफ जाके और यह देखें इस तरीके से and then get back fingers आपके separated रहेंगी yeah in here are you get the rough yes and exit very nice this is very solid position you will actually enjoy this inhale and exhale very nice two more time two more time never बेर गयवाफ बेर नाइस वान पर ताइम जितना चंट्रोल हो से के अपिसको थना कंट्रोल करके और याद विए जिए के तरह बाइब जो करेंगे अद गेट बाइब भाइब वही नाइस I'm feeling a burning sensation over my shoulder तरह से बॉड़ी रिलाक्स करने के लिए आप इस तरह से हलका हलका जो है ना वो बॉडी को मुफ करें राइड जो है वो कंदे को निचे और लेफ पर इस दिके से आप जह हलका हलका सा ताके जो हमने स्ट्रेच किया है या फोकस किया है शोल्डर वो थोड़ से रिलाक्स होड़े है वरी अब हम क्या करेंगे हम अगे फुल प्रांक में आएंगे ठीक है अपनी बाक को कॉंट्राक करते वह निचे की तरफ में इसे नहीं होना कॉंट्राक करते वह पिछे की स्ट्रेट लाइन आपने डिफाइन करनी है हमने करना है हमने इसको अलाम से एक को निचे की तरह तरफ रखना एंद वान टू थ्री फूर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन वरी नाइस 15 सेकंड के लिए 10 सेकंड के लिए चाइल पोस में आ रहे हैं आपने इसी तरह इसको परफॉर्म करना है तक है बहुत ज़ना नहीं को तो आपने आपने आपको ईजास्ट नहीं करना बलके हमने इसको इंप्रूफ करना है वहीं पे हैं फूल प्लाक में आएंगे पहले जर्स्ट आपने कोशश करनी है कुश्ट 5 to 7 time 8 time हमने इसको वेड को shift करना है आप मेरी fingers देखेंगे fingers आगी की तरफ पुश कर दिये and then back आगी तरफ वेड शिफ्ट किये and then get back 2 3 4 5 6 7 8 वेरी नाइस वेरी नाइस इसको कुछ दिर इस तरह से करके इनको पहले clockwise को माई सास ले तरे लंबे गेहरे and then anticlockwise को माई right hand इस तरह से करें इसको stretch करें इसको देन ऑपोजेट इसको stretch करें इस तरह से सेम इस हाथ को पहले इसे stretch करें फिर रिवर्स करके इसको stretch करें कुछ जो है वो forward round कर लें थोड़े shoulder आपकी relax हो जाएंगे इसके बाद हमने downward facing dog करना है थोड़ा सांती के समझ के reverse और फिर हम चातरांगा को perform करेंगे जो की major part है sensor rotation गाई जिससे आप को mindfulness जो है वो आती है और उसके इलावा यू एक्षली इंप्रूव यूर फिजिकल और mental health तो downward facing dog करते हैं हाथ इस तरह से रखे finger subtracted चीक है ऐसे आप बैठे हुए है आप आपने नीज को उठा लिए अपनी इस तरह से और इस तरीके से आ गए ठीक है अगर hamstring आपके relaxed है तो आप इसको पाओं को जमी पे लगा सके अधरवाइस आप ने करना है आपने इसको flexibility को एक पाओं पर जमीन पर लगा और देन दूसरा लगा दिया एक लगाया पाओं जमीन पे और फिर दूसरा लगा इस तरीके से आप इसको each feet को 10 times जो है वो perform कर सकने हैं जिससे आपकी tight hamstring जो है वो flexible हो जाएंगी ये भी ख्याल लखना है अगर आप morning में करते हैं तो आपने परिशान नहीं होना morning में body थोड़ी stiff होती है बाकी दूसरे time की निस्बत ठीक है जी तो आपने कोशिश करनी है कि आपकी कंदे नीचे हो सर अंदर की तरफ हो और पाओं जमीन पे आपके लगे हो अब मैंने चातरांगा में full plank position में आना है तो मैंने पहले इस तरह से finger पे आदेना है पंजों पे ठीक है और इस तरीके से मैं जो है वो हूँ full plank में चातरांगा में आपने आगे weight forward किया इसको straight रखा और इस तरह से dog की position में आप आ जाएंगे right तो इसको आप कुछ दिर hold कर सकते हैं and then same इसी तरीके से आपको जाना होगा child pose पे आप वजरासन अतायाद की तरह बैढ़ गए आगे की तरफ आपने हाथ पे ला दिए shoulder blades को आपने थोड़ा से नीचे की तरह stretch किया लंबे गेरे सांस लिए जमीन पर आपने जहां माता लगा लिया 15 सिकिन तक आप लंबे गेरे सांस लें प्रणाद आपने तक लगा पर आपने वजरा पर आपने पर आपने पर आपने तक लुद्ट केए जी I'm sure you like the Chaturanga yoga pose and you like the video, if you do, so hit the like button और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, हम every Thursday and Sunday जो है आपके लिए असान तरीके से योगा पॉस्स को ले के आते रहेंगे, जो के ना कि आपके फिजिकल हेल्थ के लिए बेतर है, बलके आपकी mental हेल्थ के लिए भी बहुत बेतर हैं, चीक है, तो हमें जरूर सपोर्ट कीजएगा, we actually need your support and your love as well, take care, goodbye, Allah Hafiz